आज हम बनाएँगे ek katori chawalkeaate से 100 मसाला पापड़, बिल्कुल दूध की तरह सफ़ेद। देखिए बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, काफ़ी आप हम आपको तोड़ करके भी दिखाएँ, काफ़ी क्रिस्पी पापड़ बनते हैं और बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं chawal ke papad या चावल के आटे के पापड़। तो आपके पास अगर चावल नहीं का आटा नहीं है तो आप घर पे भी चावल का आटा बना सकते हो। चावल को हल्का सा धुल करके और बस उसको धूप में दो से तीन घंटे के लिए आप सुखा दीजिए और उसके बाद में आप उसको मिक्सर जार में पीस सकते हो। तो एक कटोरी चावल के आटे में हमने छः कटोरी हम इसमें भर के पानी डालेंगे। तो जिस कटोरी से हम चावल का आटा लेंगे उस, उसी कटोरी से हम नाप के छः कटोरी हम पानी डालेंगे। तो देखिए पूरा छः कटोरी जो पानी है हमने इसमें डाल दिया है। तो नॉन स्टिक कढ़ाई में हम बना रहे हैं, आप कोई भारी तले बर्तन हो उसमें भी बना सकते हो। तो नॉन स्टिक की हमने कढ़ाई ली, उसमें हमने पूरा छः कटोरी पानी डाला। पानी को जब हल्का सा उबाल आने लगेगा, यानी पानी जब गर्म हो जाएगा, तो इसके अंदर हमने डाल दिया चिली फ्लेक्स डाला हमने। इसमें हम डालेंगे जीरा और साथ में हम डालेंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा हम डालेंगे, इससे थोड़ा चटपटा सा स्वाद आता है। उसके अंदर हम डाल देंगे नमक। तो नमक कोई भी आप पापड़ बना रहे हो ना तो नमक कम ही रखिए, क्योंकि नमक अगर बहुत ज़्यादा हो जाता है तो सूखने पे पापड़ थोड़ा ज़्यादा नमक लगता है, तो इसलिए नमक आप कम रखिए ज़्यादा, क्योंकि अगर आप थोड़ा भी नमक ज़्यादा हो गया तो पापड़ फिर अच्छे नहीं बनते हैं। और इसमें हम डाल रहे हैं पापड़ खार, आधा चम्मच के करीब हम पापड़ खार डाल रहे हैं। इससे जो पापड़ ना एकदम सफ़ेद बनते हैं तो काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं। और उसके बाद हमने इसमें डाल दिया है तेल डाल दिया है एक चम्मच के करीब और पानी को अच्छे से उबालें। अगर आपके पास पापड़ खार नहीं है तो आप इसमें एक पिंच खाने वाला सोडा डालिए, केवल एक पिंच के करीब डालिएगा, क्योंकि ज़्यादा सोडा डालें तो पापड़ जो है एकदम लाल हो जाती हैं। तो आप अगर पापड़ खार नहीं है तो, अगर पापड़ खार है तो आधा चम्मच के करीब आप पापड़ खार डाल सकते हो। और जब पानी अच्छे से उबल गया सारे मसाले डाल के, तो हमने इसमें चावल का आटा डालने के बाद में इसे कंटिन्यू चलाना, वरना इसमें लम्स पड़ जाते हैं। तो ये ध्यान रखिए कि पानी जब हम इसमें चावल का आटा मिक्स करेंगे तो गैस की फ्लेम हम स्लो करके अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। देखिए बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ना चाहिए। तो हमने पहले इसको मथानी से मिक्स किया था, बाद में हमने विस्कर से अच्छे से मिक्स किया ताकि अच्छा सा घुल जाए इसके अंदर। चावल में जो आटा हमने डाला ना इसके अंदर लम्स बिल्कुल भी ना पड़े। देखिए बहुत अच्छे से घुल गया। इसको हम दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। दो से तीन मिनट के स्लो फ्लेम पे हम इसको अच्छे से पका लेंगे, क्योंकि चावल का आटा जो है ना जल्दी से पकता है, पानी ज़्यादा सोख लेता है जल्दी से। तो इसको अभी हम दो से तीन मिनट के अच्छे से पका लें, क्योंकि जब अच्छे से पक जाएगा तो इसके पापड़ बहुत ही अच्छे से टेस्टी भी बनते हैं। तो देखिए हम आपको दिखा रहे हैं कि जो हम पीछे जो हमने स्पून लिया इस पर लाइन अगर हाँ ड्रॉ कर रहे हैं तो पूरा अच्छे से लाइन ड्रॉ हो रही है, तो इसका यही पहचान है कि जो आटा है अच्छे से पक गया। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ढक कर के रख देंगे, यानी कि बहुत ज़्यादा इसको ठंडा भी नहीं करेंगे, बस हल्का सा हम इसको ठंडा करेंगे। बहुत ज़्यादा ठंडा होने से क्या हो कि फिर चावल का आटा एकदम जमने लगे। देखिए हल्का सा जब ठंडा हो गया तो एक प्लास्टिक की हमने सीट ली है। प्लास्टिक की जो पॉलीथीन होती है ना उस पर आप बिछाई मतलब फैलाइएगा तो उससे जल्दी निकल भी आते हैं। और इस टाइप से हम छोटे बड़े जैसे भी आपको साइज़ ज़रूर हो उस हिसाब से आप बना सकते हो। और पापड़ थोड़े से आप मोटे रखिए तो क्योंकि सूखने के बाद में वो काफ़ी पतले हो जाते हैं। तो हमने थोड़ा पतला कर दिया था तो बहुत ज़्यादा पतले हो गए थे तो इसलिए थोड़ा सा मोटा रखिए आप इसको, क्योंकि सूखने पापड़ थोड़े से और पतले हो जाते हैं। तो इस टाइप से देखिए हम पूरे पापड़ बना ले रहे हैं, बहुत ही आसानी से देखिए बन जाते हैं। इसको फैलाने में ऐसा कुछ कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। ये पापड़ दस मिनट के अंदर पूरे बन के तैयार हो जाते हैं। अगर आप पूरा इसका बैटर वगैरह तैयार है तो दस मिनट भी नहीं लगते इस टाइप से पापड़ बनाने में। अगर आपको लगता है कि साइज़ हमको छोटी रखनी है तो आप कोई भी कुकी कटर हो या चूड़ी हो ना, चूड़ी पे भी रख करके आप बना सकते हो। तो इस टाइप से देखिए हमने जितने भी पापड़ थे सारे हमने पापड़ बना करके फैला दिए। और ये पापड़ जो है ना कम से कम दो से तीन दिन लग जाएगा सूखने में। धूप बहुत तेज़ हो रही है, फिर भी आप दो से तीन दिन तक इसको अच्छे सुखा लीजिए। अगर लंबे टाइम तक आप सुखाओगे तो आप इसे साल, दो साल, तीन साल तक भी रख सकते हो। तो हम आपको देखिए शाम को दिखा रहे हैं। तो शाम होते होते देखिए पापड़ जो है हल्के हल्के सूखने लगे। जो सूखेंगे ना तो देखिए अपने आप से जो सूख गए हैं उसको मतलब इन्होंने छोड़ दिया अपने आप से। देखिए बहुत ही ज़्यादा पतले पापड़ बन गए। तो आप थोड़ा सा मोटा रखिए। तो देखिए तीसरे दिन हम आपको दिखा रहे हैं जितने पापड़ ना पूरे अच्छे से सूख गए। अब आप इसे किसी भी एयर टाइट डिब्बे में भर के रख दीजिए। आप इसे साल, दो साल, तीन साल तक भी रखेंगे ना, ख़राब नहीं होंगे। मगर हाँ पापड़ जितना ज़्यादा सूखेगा उतना ही लंबे टाइम तक ये चलेगा। देखिए हम आपको फ्राई करके भी दिखा रहे हैं कि पापड़ बहुत ही मतलब क्रिस्पी बने हैं, खाने में टेस्टी बहुत हैं। और पापड़ ना चाय के साथ में हो या ऐसे भी खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। सारे पापड़ देखिए बन के तैयार हो गए। बिल्कुल भी नहीं है कि वो हो गए, टूट गए, ऐसा कुछ है। तो आप इस टाइप से सारे पापड़ तो जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा ना तो हम इसमें फ्राई करेंगे। तो छोटे पापड़ हैं, फूल के काफ़ी ज़्यादा बड़े हो जाते हैं। हम आपको हाथ से तोड़ के भी दिखा रहे हैं कि काफ़ी क्रिस्पी पापड़ ये बने हुए हैं। और सॉफ्ट भी, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा टाइट है, ऐसा कुछ है। बहुत देखिए हाथ से हम अच्छे से तोड़ ले रहे हैं। तो इस टाइप से आप पापड़ बना के साल दो साल के लिए रख सकते हो। इससे पहले मैंने पापड़ की बहुत सी रेसिपी शेयर की है, तो उन सभी का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिए।